कुजरात राजे सरकार के ओर से चार दिन पहले ओफलाइन सिक्षा 100% हाजरी के साथ शुरू करने की घोशना करवाई गई थी जिसके तहट स्कूलों में ओफलाइन सिक्षा शुरू हो चुकी है महराजा सयजी राव यूनिवर्सिटी में भी ओफलाइन सिक्षा को शुरू करवाया गया है जिसके तहट कॉमर्स फेकल्टी में आखरी साल के जात्रों की ओफलाइन सिक्षा शुरू हो चुकी है हाला की सुतरों के हवाले से इस मामले में जो जानकारी सामने आई है उसके मताबिक कॉमर्स फेकल्टी के प्रात्या पको की ओर से ओफलाइन सिक्षा का विरोध जताया जा रहा था जिसके चलते कॉमर्स फैकल्टी के टीन केतन उपाद्याई की और से अचानक ही प्रात्याबकों के साथ मीटिंग बुलाई गई थी हाला कि मीटिंग के बाद शिक्षकों की और से ये बताया गया कि उनकी और से ओफलाइन शिक्षक का विरोध नहीं किया जा रहा है बलकि उनकी तो मांगे है कि कॉमर्स फैकल्टी में टेंपररी शिक्षकों की परति की जाए और इसके साथ ही पैच की संख्या भी बढ़ाई जाए ऐसे में इस पूरे मामले को लेकर कॉमर्स फैकल्टी के टीन के तनुपादियाई और शिक्षकों ने ज्यादा जानकारी दी है प्लानिंग एक्जामीनेशन प्लानिंग के विरित्ते करवानू एक डिस्कसन था यू अवे आमा जे ओपलाइन टीचिंग छे तो सिक्षक मित्रों पूत्पोता ना अभी प्राय आप या लग्टर तरी के आपड़े माइक्रोसोफ टीम मां जे 220 ना क्लास करया छे तो ए 220 220 ना क्लास जारे ओपलाइन मेथड मां उसे क्यारा आपड़े मने के विरित्ते डिल करी शू पच्छी अजे हमारा मास्टर डिग्री ना जे सिलेबस कंप्लीट करवानी वातों छे अमारा अंडर ग्रेजुएट ना एनी वातों छे तो ए जे अकेडेमिक प्लानिंग छे ए केवी भी छे के डिवीजन नी जे फर डिवीजन जे छोकराओ हुआ जोई ये जे गवर्मेंट अब गुजराते की दा छे ये रिते करवाई ना इटले छोकराओ नी भी सेप्टी सचवाई टीचरों नी भी सचवाई अने क्लास भी ओफ लाइन चालू थाई अने गणा वक साइन्स मां ओफ लाइन चालू थाई क्यों जे जुआ क्यों सरस चाले जे जो एना माटे साहे भी हो कि दू जे क्यों हुआ और युनियर्सिटी नी अथ्वारीटी जोड़े वात करी ने नवा टीचरों नी अपइंडमेंट नू बात पूछे लाँ चू अने टेंपररी ट चारिये जो कोई डिसीजन लिदू न थी नथी बेंचिस के नथी क्लास कोई पन डिवीजन मा बैसालवा माटें तो ओफलाइन सिक्षन के विर्दे सक्क्या बने एना उपर चर्चा थाईचे जो वधारे सिक्षकों न लेवा पड़े गुद्रात सरकारे क्याईपन क्यारेईपन सिक्षक ओछा करो के लोकों ने अब खबरों से लगातार अबडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गुगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें